तो Hello friends, आज़, हम बात करने होड़े हैं, जो हर बास मुवाइल फोन है, Infinix Note 35G मुवाइल फोन तो फिर्टे拍 फट आ जाते हैं हमारे केमरे में, केमरे में आने हम देख लेते हैं इसकी zooming की test तो सबसे पहले आप देख सकते हैं उपर आपको काफी सारे options दिखाई दे रहा है जिसके बारा में हम काफी सारी वीडियो में बात करी चुके हैं तो इसमें में क्युक्ली क्युक्ली बता देता हूं ये आपकी सेटिंग का सेक्शन ये आपका फ्लेश लाइट है ये एक स्पेक्ट्रम रिश्यो ये फ्लिटर से एक एक को खोल कर नहीं दिखाऊ वह ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा तो फटा-फटा हम क्या करते हैं य लेकिन किसी-किसी फोनों में जो है वो 20x तक आता है बर 15,000 रोपय में 10x में अच्छी quality 108 MP आपको कोई नहीं देने वाला तो काफी अच्छा वक्त में 10-100 आपको कोई खक्था देशाने का ट॰साएं में जो देखे वाली है है तो ऐसने में जो tapping gwast कर लेते हो उप करेंगी तो फोलट इतने ही ही शाद ये चली वह यह हम टेस्ट कर लेते हैं यह तो हमने नॉर्मल क्लिक कर रही फोटो अब आजाते हैं इसकी जूमिंग के टेक्शन में मैं देख सकते हैं जीरे-दीरे जूँम कर रहा हूं आपको लग रहा हो काफी बढ़िया है काफी बढ़िया 4x सकतो काफी अच्छी फोटो आएगी अभ देख लेते हैं जरा इस यह सारे फंक्शन से एक बार एएए में भी ट्राय करके देख लेते हैं बेक कर लेते हैं एएए मोड पर कर देता हूं क्लिक तो आप देख सकते हैं यह हमारा एए मोड एए में जो 1x की जूमिंग में है नॉर्मल जो आपका केमरा होता उस पे देंग और कर लेते हैं डेखते हैं क्या क्वालिटी देता है जूमिंग में अभी आ देख सकते हैं मैंने 7x 10x तकर कर दी है और आप एक पोटो क्लिक कर लूँगा तो आप देख सकते हैं फोट गी क्या क्वालिटी आई है एग यह है नुद्टस की बिल्recht के नाहर्मल केमर क्या लगा वो आप comment box में जरूरह बताईएगा ठीक है ना अब बाकी जोला zooming और कर लेते हैं तो यह हमारी जेक सकते 10x की zooming और करके इसकी AI में भी photo click कर लेते हैं यह हमारी 10x की zooming में AI के साथ photo तो यह हमने photo click कर लिए है और इसमें भी देख सकते हैं दूसरी photo में भी कुछ ज़्यादा खास नहीं आए वो वैसे ही है आपका कोई ना कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला अब 108 मेगा पिक्सल की बारी तो फटा-फट एमोट को अटाते हैं और यह जो का बाजी बैक कर लेते हैं अब इसकी जो जूमिंग और कर लेते हैं 네 देख सकते हैं मैं आप 4X में तो काफी अच्छा दिखेगा है लेकिन 10X जो फुल इसकी जूमिंग है वो मैंने कर ली है पूरी तरीके से फोकस करते हैं इसको पूरी तरीके से फोकस करने के बाद और ये फोटो हमने कर ली क्लिक फोटो क्लिक करने गए अब देख लेते हैं कैसी क्या फोटो आई है यह देख सकते हैं फोटो की क्वालिटी जो आपके नॉर्मल केमरे थे और जो यह आपका 108 मेगा पिक्सल का कैमरा है उसमें काफी जादा फरक है पूरी की पूरी 10x की जूमिंग करने के बाद भी इसके जो आ रहे हैं तो यह काफी अच्छी डिटेलिंग दिए इसने अब इसी में हम थोड़ा एक साथ इसको 108 मेगा पिक्सल की जो कैमरा टेस्ट कर लेते हैं पहले एक नॉर्मल फोटो क्लिक कर ली मैंने फिर अब जो जूमिंग में कर लेते हैं जारा पहले एक फोटो नॉर्मल द कर लेते हैं इसकी जूमिंग और देख लेते हैं ठीके न इसके बाद आप इसकी जूमिंग और कर लेते हैं देख सकते हैं इसमें भी आपको 10x की जूमिंग मिल जाती है और AI भी मोड ओपन है दोनों मोड ओने इसके बाद हम जो फोटो क्लिक कर रहे हैं यह देख सकते हैं हमने क्लिक कर लिए एक और फोटो क्लिक कर लेते हैं यह देख सकते हैं यह फोटो क्लिक कर लिए हमने फोटो की क्वालिटी आप देख सकते हैं काफी ज्यादा बढ़िया आए बीच में जो तार है वो भी कितना ज्यादा किलियर आ रहा है साथ में लग रहा है कि हाँ इस कमेंड बॉक्स में कमेंड करके बताएगा आपको कौनसी AI मोड अच्छा लगा कि 108 मेंगा पिक्सल का कैमरा अच्छा लगा वह भी कमेंड बॉक्स में बताएगा और आपने भी अगर कभी टेस्ट किया हो आप अपना रिव्यू भी दिखी जीगा चलिए मिलते हैं नेक्स आप